तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और भाई आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं FanCode ECS T ten Cyprus league का उनतीसवां और तीसवां मैच, जो कि खेला जाएगा लिमासोल जालमी वर्सेज साइप्रस मोफलोन्स के बीच में। तो भाई आज की इस वीडियो में आपको इन दोनों मैचेस की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। साथ ही अगर बात करें यहाँ पर डेट एंड टाइमिंग की, तो वो आप देख सकते हो यहाँ पर सोलह नवंबर यानी कि कल ये मैच खेला जाएगा। बात करें डेट एंड टाइमिंग की, तो आप यहाँ पर टाइमिंग देख सकते हो, बारह बजे पहला मैच खेला जाएगा और दो बजे भाई दोपहर को दूसरा मैच खेला जाएगा इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है भाई, आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा, क्योंकि जो फाइनल टीम होती है, फाइनल अपडेट होती है, वो मैं टेलीग्राम पर पोस्ट करता हूँ और वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होती है। और भाई जो लोग वीडियो को कंप्लीट देखते हैं ना, उनके रिजल्ट कुछ इस प्रकार के आते हैं। भाई जो चार मैच हुए, चारों के चारों हमारे बिल्कुल जैकपॉट मैच रहे हैं, आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। एक एक चीज़ मैंने यहाँ पर आपके लिए क्लियरली डिस्क्राइब कर रखी है, ठीक है। छोटी छोटी बातें यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। देखो आप यहाँ पर पहले मैच के रिजल्ट देख सकते हो, दूसरे मैच के रिजल्ट देख सकते हो, तीसरे के देख सकते हो, ठीक है। मतलब ये आ, मतलब ऑपोजिट तरीके से दिखा रहा हूँ भाई मैं, ये जो सबसे नीचे दिखाया वो चौथे के थे, फिर तीसरे, फिर दूसरे, और ये भाई हमारा फर्स्ट मैच था, ठीक है। तो एक एक चीज़ आपके लिए यहाँ पर दिख जाएगी भाई। शायद सेकंड मैच था, फर्स्ट नहीं था, फर्स्ट के रिजल्ट यहाँ पर है भाई, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, आपको एक एक चीज़ यहाँ पर दिख जाएगी भाई। और आपको अगर मैं मेरे रिजल्ट दिखाऊँ तो ये भाई मेरे रिजल्ट है, मैं यहाँ पर खेलता हूँ भाई। ये मेरे कुछ एप्लीकेशन है जहाँ पर भाई मैं खुद खेलना पसंद करता हूँ। तो अगर आप भी अगर खेलना चाहो तो आप सीधा यहाँ पर अगर ऊपर मैसेज देखोगे तो आप यहाँ पर क्लिक करते ही आप इस मतलब यहाँ पर आप आ जाओगे। जैसे आप मतलब जैसे आपने टेलीग्राम ओपन किया, फिर आपको सीधा कुछ नहीं करना, ज़्यादा कुछ नहीं करना, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, यहाँ पर आपको हमारे एप्लीकेशन दिख जाएंगे। ये भाई कुछ फैंटेसी एप्लीकेशन है जहाँ पर मैं खुद खेलना पसंद करता हूँ, क्योंकि भाई यहाँ पर एक तो बिल्कुल कम कॉम्पिटिशन है, साथ ही साथ भाई बिल्कुल लो एंट्री फीस और काफ़ी हाई प्रॉफिट है भाई यहाँ पे, तो इसीलिए मैं यहाँ पर खेलता हूँ। तो अगर आप लोग भी खेलना चाहो तो खेल सकते हो, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। बाकी इससे ज़्यादा तो यार मैं आपको और क्या ही बताऊँ, ठीक है। तो ये चीज़ अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है भाई आपका टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना, क्योंकि जो लास्ट मिनट अपडेट होती है ना वो आपको हमेशा विनिंग करवाती है हमारी, और वो भाई काफ़ी ज़्यादा विनिंग करवा देती है। वेन्यू की बात करें तो आप देख सकते हो यप्सोनास क्रिकेट ग्राउंड लिमासोल में मैच खेला जाएगा। बात करें अगर टोटल टी टेन मैच जो यहाँ पर खेले गए हैं तो वन सिक्सटी टू मैचेज खेले गए, जिसमें से भाई नाइन्टी टू मैचेज बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किए और सिक्सटी नाइन मैचेज यहाँ पर बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने विन किए। लेकिन अगर लास्ट के बारह मैचेज की बात करें तो लास्ट के बारह मैचेज में से आठ मैच बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने विन किए, तो यानी कि अब थोड़ी सी फेवर करने लगे यहाँ पर पिच जो बैटिंग सेकंड कर रहा है, ठीक है, तो उसको थोड़ी सी यहाँ पर फेवर मतलब फेवर मिलने लगा है। चार मैच आज हुए हैं भाई पूरे दिन में, चार के चार मैच सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने यहाँ पर विन किया है। तो ये चीज़ आप जरूर से ध्यान में रख लेना, क्योंकि देखो छोटी छोटी चीज़ें है ना, ये आपको विनिंग करवाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है। तो यहाँ पर अगर बात करें, देखो पिच रिपोर्ट की तो आर्टिफिशियल मैट फॉर्मेट पिच है, जहां पर बैटिंग बॉलिंग दोनों को इक्वली हेल्प मिलने वाली है। इसके अलावा अगर बात करें Winning Prediction की तो आप यहां से देख सकते हो जो भी टीम यहां पर टॉस जीतेगी उसके जीतने के चांसेस काफ़ी हाई रहने वाले इस मैच में। इसके अलावा अगर बात करें वेदर रिपोर्ट की तो पार्शली क्लाउडी रहेगा, बट बारिश के चांसेस बिल्कुल भी मेरे को नहीं लग रहे। इसके अलावा एवरेज स्कोर की बात करें तो नाइन्टी से वन हंड्रेड के बीच में आपको एवरेज स्कोर देखने को मिल जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ भाई, हमारा जो टेलीग्राम चैनल है ये आपको ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि जो टेलीग्राम चैनल पर आपको फाइनल अपडेट मिलेगी ना वो भाई सबसे इंपॉर्टेंट होने वाली है। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से जाइए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन जरूर से कर लीजिएगा। और अगर भाई लिंक वर्क ना करे बाई चांस तो मैं आपको बता देता हूं आपको क्या करना। आपको सीधा ये देख सकते हो यहाँ पर अब मैंने लिख रखा है at the rate K P M fantasy expert, आपको सीधा ही सर्च करना है, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। अब अगर बात करें यहाँ पर लिमासोल जालमी के लास्ट के दो match plus playing eleven plus performance की, तो आप यहाँ पर देख सकते हो दोनों के दोनों मैच भाई यहाँ पर ये क्लियरली हैदरी लोइंस को हरा के आ रहे हैं। आज के मतलब आज इनके दो मैच खेले गए थे तो दोनों मैच ये जीत के आ रहे हैं और भाई कल ये मैचेस खेले जाएंगे, कल इनके मैचेज होंगे भाई। यहाँ पर अगर बात करें तो देखो आज इन्होंने हैदरी लोइंस को हराया, लेकिन जो कल साइप्रस मुफलोन्स के बीच इनके मैच खेले जाएंगे तो भाई वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाले, क्योंकि साइप्रस मुफलोन्स की टीम काफ़ी ज़्यादा मतलब खतरनाक टीम है ये, तो इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाली है। ये स्टेट्स आप जरूर चेक कर लेना। यहाँ से हमारे दोनों मैच में कैप्टन थे जवाद शाह, आप देख सकते हो पहले मैच में एवरेज परफॉर्मेंस है, एवरेज से तो ऊपर है, बट हम एवरेज इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि प्लेयर इतना बड़ा है कि इसकी परफॉर्मेंस ये एवरेज ही लगती है। सोलह रन बनाए प्लस भाई एक विकेट निकाला दो ओवर की गेंदबाजी करते हुए। इसके अलावा अगर बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हो दूसरे मैच में इसने जो कहर ढाया है भाई, क्योंकि देखो एक तो एवरेज परफॉर्मेंस आई ना, तो अगले मैच में लोगों ने क्या किया कि इसको टीम में तो रखा बट कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनाया, लेकिन भाई बड़ा प्लेयर है, परफॉर्मेंस देने ही वाला था, हमें पता था क्लियरली। यहाँ पर हमने इसे कैप्टन बनाया और अकेले बंदे ने हमें मतलब ये एज ए कैप्टन था हमारी टीम में, तो मतलब 250 प्लस पॉइंट ये अकेला देके गया हमको 250 प्लस पॉइंट, ठीक है, शायद इससे भी ज़्यादा दिए हो बट मैं ये आपको अप्रोक्सीमेट बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर अगर बात करें तो आप देख सकते हो सिर्फ और सिर्फ इसने मतलब 50 रन बनाए 18 बॉल पर नोट आउट, ठीक है, 10 विकेट से अपनी टीम को मैच जिताया, साथ ही साथ तीन विकेट निकाले भाई, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये आपके लिए रहने वाली है, ठीक है। उमर शाह भाई काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए रहने वाला है, लेकिन लोगों ने इसे वॉइस कैप्टन बनाया, कैप्टन बनाया और इसने भाई मतलब इतनी कुछ ऐसी कैप्टन वाइस कैप्टन वाली परफॉर्मेंस नहीं दी। इसका रीज़न मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ क्या इसका रीज़न रहा। रीज़न भाई सिंपल सा रीज़न था, मैंने जब मतलब लाइनअप्स आई और ऑफिशियल Batting Order आया तब मैंने क्लियरली टेलीग्राम पर मैसेज डाला था, आप जाके चेक कर लेना कि Umar Shah as a wicket keeper खेलेगा, ये आज बॉलिंग नहीं करवाने वाला, तो इसको आप मतलब कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई मत करना वरना पछताओगे। और भाई मतलब जो हमारे मेंबर थे उन्होंने नहीं किया और जो अपोजिट अपोजिट टीम के मेंबर आए भाई सभी ने यहाँ पर मतलब कैप्टन या वाइस कैप्टन, कैप्टन या वाइस कैप्टन इसको कर रखा था और भाई सभी का बेड़ा गर्क हो गया। तो ये चीज़ आप देख सकते हो। उमर फारूक भाई काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर और काफ़ी खतरनाक, सॉरी मोहम्मद फारूक भाई काफ़ी मतलब खतरनाक प्लेयर है। यहाँ पर आप पहले मैच में देख सकते हो अठारह रन बनाए, दूसरे मैच में एक विकेट निकाला।
सोहेल अहमद की बात करें तो सैंतीस रन बनाए। मुर्तज़ा खान की बात करें तो दो ओवर में, दो मैच में दो विकेट निकाले और दो दो ओवर की कंप्लीट गेंदबाजी की। आरिफ उल्ला की बात करें तो इनकी बैटिंग बॉलिंग आई नहीं, सैद जिया की बैटिंग बॉलिंग नहीं आई, एच साकिब की बैटिंग बॉलिंग नहीं आई, क्योंकि भाई इन्होंने एक तरफा मैच जीते तो सारे प्लेयर्स को परफॉर्मेंस देने का मौका ही नहीं मिला। मोहम्मद फाजिल की बात करें तो एक ओवर में बैटिंग बॉलिंग आई नहीं, एक मैच में एक ओवर डाला उसमें भाई विकेटलेस रहे। इसके अलावा भाई बात करें अशर उल्ला की तो अशर उल्ला ने यहाँ पर दो मैच में तीन विकेट निकाले हैं और कंप्लीट दो दो ओवर यहाँ पर गेंदबाजी की है। असद खान की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हो दो मैच में एक विकेट निकाला और कंप्लीट दो दो ओवर की गेंदबाजी की है। तो ऐसे दोनों के दोनों बॉलर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले। ग्रैंड लीग में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन बना के उतार सकते हो। बाकी जवाद शाह को आप स्मॉल लीग में captain vice captain easily try कर सकते हो। साथ ही अभी मैं आपको एक डेमो टीम भी देने वाला हूँ जो ऑलमोस्ट 99% हमारी फाइनल टीम होगी, लेकिन मैं आपको फिर भी भाई सजेस्ट करूँगा टेलीग्राम चैनल बेस्ट है, वहाँ पर आप ज्वाइन जरूर हो जाना। इस टीम के साथ आप अपने कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन फाइनल टीम मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा। देखो टेलीग्राम पर आपको लेके जाने का फ़ायदे क्या क्या है आपके, देखो मैं आपको अभी दिखाता हूँ। यहाँ से आप देखोगे तो आपको दिखेगा कि क्लियरली यहाँ पर आप देख सकते हो जो चेंजेस होते हैं जिस भी टीम में वो मैं आपको बताता हूँ। साथ ही जो ऑफिशियल Batting Order आता है वो भी मैं आपको बताता हूँ। इस मैच में भाई मैंने शेयर नहीं किया, मैं शायद गलती से भूल गया होगा, मैंने भी अभी नोटिस किया है जब आपको वीडियो बनाते टाइम दिखा रहा था, ठीक है। इससे पहले के जो मैच हुए थे उनमें सभी में मतलब शेयर कर दिया था, लेकिन शायद इस मैच में मैं खुद शेयर करना भूल गया। अब यहाँ पर बात करते हैं साइप्रस मफलोन्स की टीम, मतलब जो प्लेइंग इलेवन प्लस परफॉर्मेंस रही है। यहाँ पर अगर बात करें गगनप्रीत सिंह की तो आप देख सकते हो तेरह रन बनाए दूसरे मैच में इनकी जगह पर जीशान सरवर आए जिन्होंने सिर्फ एक रन बनाया। चमल सदुन यहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर होने वाला है, जैसे ऊपर से जवाद है वैसे भाई यहाँ से चमल सदुन है। पहले मैच में सात रन बनाए प्लस एक विकेट निकाला। दूसरे मैच की बात करें तो सिक्सटी फोर रन की नोट आउट पारी खेली, साथ ही दो विकेट निकाल के ले गया। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर अपनी टीम के लिए होने वाला। मेहताब खान की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हो अट्ठाईस रन प्लस बीस रन, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर मेहताब खान भी आपके लिए होने वाला है। मीनाज खान पहले मैच में जीरो रन, दूसरे मैच में बैटिंग बॉलिंग आई नहीं। नलिन पाथिराना की बात करें तो पहले मैच में दो रन, दूसरे मैच में उन्नीस रन। वकार अली की बात करें तो पहले मैच में दो विकेट निकाले, दूसरे मैच में दो ओवर में काफ़ी महंगे साबित हुए और विकेट भी नहीं मिला। इसके अलावा अगर यहाँ से बात करें एम सिंह की तो भाई पहले मैच में बैटिंग बॉलिंग आई नहीं। सुरेश गदारा की बात करें तो इनकी बैटिंग आई, सिर्फ दो रन बना पाए। लखविंदर सिंह दो ओवर में मतलब यहाँ पर एक दो मैच में एक विकेट निकाली, लेकिन जो स्टार्टिंग के मैच में दो ओवर डाले ना, इनमें भाई इनकी बॉलिंग पर काफ़ी ज़्यादा कैचेज ड्रॉप है। ये मान लो आप मतलब क्या ही बताऊँ आपको, बहुत ही ज़्यादा कैच ड्रॉप इनकी बॉलिंग पर हो रहे थे। कमल रियाज ने एक मैच खेला, भाई ये थोड़ा इंजर्ड चल रहे तो एक ही मैच खेलते एक दिन में और कभी कभी तो एक भी नहीं खेलते। तो कमल रियाज ने यहाँ पर एक मैच खेला, दो ओवर डाले, दो विकेट निकाले। इनकी जगह पर दूसरे मैच में रोशन श्रीवर्धना को लाया गया, जिन्होंने भी भाई दो ओवर की गेंदबाजी में दो विकेट निकाल लिए। मोहम्मद हुसैन की बात करें तो दो मैच में एवरेज परफॉर्मेंस है। यहाँ पर अगर बात करें गुरदीप शर्मा की तो दोनों मैच में एक एक विकेट निकाले और हमें काफ़ी अच्छी विनिंग करवा दी। तो ये भाई कुछ यहाँ पर मैंने आपको स्टैट्स बताए। अब चलते भाई हमारी डेमो टीम की तरफ। तो यहाँ पर मैं आपको टीम बना के दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर बात करें ऑलराउंडर सेक्शन की तो सॉरी विकेट कीपिंग सेक्शन की तो उमर से हमारी टीम में रहेंगे। अगर नलिन पाथिराना ओपनिंग करेगा तो मैं इसको अपनी टीम में ट्राई करूंगा। इसके अलावा भाई मैं इसको अपनी टीम में ट्राई नहीं करने वाला। यहाँ से अगर बात करें बैटिंग सेक्शन की तो यहाँ से भाई अगर देखो मेहरन खान अगर खेलता है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए रहने वाला है, लेकिन सिर्फ दो ही मैच खेले, उससे पहले भाई इसने मैच नहीं खेले और उसके बाद भी इसने मैच नहीं खेले हैं। तो अगर ये देखो खेलता है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा और मेरे हिसाब से मेरे को लग रहा है कि ये मैच खेलने वाला है, तो इसको इसीलिए भाई मैंने इसको अपनी टीम में ले रखा है। और अगर विमल खंडूरी यहाँ से अगर खेलता है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए रहने वाला है, और अगर ये मान लो खेलेगा ना तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए रह सकता है। और मेरे को लगता है कि अगर ये खेलेगा तो आपकी टीम में होना चाहिए और captain vice captain grand league में सबसे अच्छा ऑप्शन आपके लिए होने वाला है, ठीक है। मीनाज खान को मैं ड्रॉप करके चल रहा हूँ, आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। मुर्तज़ा खान हमारी टीम में रहेंगे। इसके अलावा भाई बात करें तो मोहम्मद फारूक को मैं अपनी टीम में ट्राई करूँ, गुरदीप शर्मा को आप ट्राई कर सकते हो अगर आप करना चाहो तो। बाकी अभी के लिए मैं यहाँ से रोशन श्रीवर्धना को भी अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूँ, ठीक है। अभी मैं पहले भाई मैं ऐसे मेहरान खान को ड्रॉप करके चलता हूँ, बाकी हम फाइनल टीम में फाइनल अपडेट जो अभी मैं आपको देने वाला हूँ उसमें हम देखते क्या करते क्या नहीं। तो ऐसे भाई ये तीनों ऑलराउंडर हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ए खान ने भाई लास्ट मैच में क्या परफॉर्मेंस दिया आप यहाँ पर देख सकते हो, मतलब सॉरी भाई यहाँ पर कुछ ज़्यादा ही आगे निकल गया मैं। तो यहाँ पर भाई आप ए खान की परफॉर्मेंस देख सकते हो, लास्ट मैच में 64 पॉइंट देखेगा और एक तरफा विनिंग करवा गया भाई। इसका लास्ट मैच में सिलेक्शन परसेंटेज आप देखोगे तो सिर्फ और सिर्फ 49% रह गया था और उसके बाद भाई इसकी जो परफॉर्मेंस आई आप खुद यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए हो सकता है, आप इसे ट्राई कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा बात करें बॉलिंग सेक्शन की तो लखविंदर सिंह आपकी टीम में रहेगा, अगर कमल रियाज खेलता है तो ये भी आपकी टीम में रहेगा। हितेश दादानी अगर खेलता है तो काफ़ी अच्छा बैटिंग बॉलिंग से आपको पॉइंट देखे जा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाला है। इसके अलावा सैयद जिया को आप ट्राई कर सकते हो, जी सिंह को आप ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी इतना कुछ खास ऑप्शन मेरे को लग नहीं रहा। बात करें यहाँ से अगर अशर उल्ला की तो दो मैच खेले, दो मैच में तीन विकेट निकाले, पहले मैच में एक विकेट, दूसरे मैच में दो विकेट। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर आपकी टीम में हो सकता है, तो इसको आप ट्राई कर लेना। तो ये भाई कुछ मेरी टीम होने वाली है। अब यहाँ से बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की तो देखो कैप्टन मैं क्लियरली बता रहा हूँ जवाद अली शाह होने वाले और वाइस कैप्टन चमल सदन को बना रहा हूँ। हालांकि दोनों ओपनर और दोनों कंप्लीट दो दो ओवर डालते हैं तो दोनों के पास बराबर चांसेस रहेंगे परफॉर्मेंस देने के, तो आप इन्हें इन कैप्टन और वाइस कैप्टन को रिवर्स भी कर सकते हो अपना रिस्क कम करने के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ आप थोड़ा सा ध्यान में रख के चल लेना। और भाई आप यहाँ पर दो टीम भी बना सकते हो, एक में भाई आप यहाँ पर वो इस कैप्टन जवाद शाह को बनाओ, कैप्टन चमल सदुन को, दूसरे में आप इन्हें रिवर्स कर दो और ऐसे भी आप एक टीम क्रिएट कर सकते हो। काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शन आपके लिए यहाँ पर अवेलेबल है। बात करें यहाँ पर अगर बॉलिंग सेक्शन तो कमल रियाज आपके लिए ग्रैंड लीग में मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर होने वाले, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए वकार अली को ट्राई कर सकते हो, रोशन श्रीवर्धना इंपॉर्टेंट है, उमर शाह इंपॉर्टेंट है, ये आपको ग्रैंड लीग में काफ़ी अच्छी विनिंग करवा सकते हैं। तो भाई ये हमारी जो फाइनल टीम है ये होने वाली है। अगर इसमें कोई प्लेयर मतलब चेंज होता है तो भाई हम इस टीम में चेंजमेंट करेंगे, अदरवाइज भाई मेरे हिसाब से फाइनल टीम होने वाली है, ठीक है। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.